नमस्कार दोस्तों, TradeClue के इंडेक्स एनालिसिस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए देखते हैं और प्लान करते हैं कि निफ्टी और BankNifty में कल के दिन ट्रेड्स कौन से लोकेशन पे लिया जा सकते हैं। फ्राइडे को डेफिनेटली जैसे एक ब्रेकआउट का हमने प्रीमियम ग्रुप मेंबर्स में भी एक लाइव मार्केट एनालिसिस वीडियो डाल, डाला था, एग्जैक्टली वैसे ही ब्रेकआउट मिला है। हमने ये प्रीवियस डे जरूर ये आ, किया था एनालिसिस कि ये एक बेरिश एंगल्फिंग कैंडल है, बट देखिए बेरिश एंगल्फिंग कैंडल जब तक आप इसके नीचे क्लोज नहीं देगा निफ्टी, इसके नीचे नहीं देगा तब तक बैंक तब तक निफ्टी यहाँ बेरिश नहीं होने वाला है। तो सिर्फ कैंडल स्टिक देखने से या पता चलने से या पता होने से इसका मतलब वहाँ से निफ्टी नीचे आएगा ये कभी नहीं होता। इसके लिए हमें कंफर्मेशन चाहिए। अगर ये कैंडल यहाँ बनती है हैमर कैंडल, तो इसके ऊपर क्लोजिंग चाहिए हमें। क्लोजिंग नहीं मिलेगी तब तक यहाँ से एक रैली अपसाइड नहीं होगी। सेम वे यहाँ पर अगर बेरिश एंगल्फिंग बनती है, इसके नीचे हमें क्लोजिंग चाहिए। इसके नीचे जब क्लोजिंग हमें मिलती है तो यस डेफिनेटली हमें अच्छा खासा डाउन साइड में ट्रेंडिंग मार्केट मिल जाता था। तो यहाँ पर डेली टाइम फ्रेम का चार्ट लगा लिया है, थोड़े से लगभग 50 पॉइंट से निफ्टी अभी भी ऑल टाइम हाई से दूर है, अभी भी ऑल टाइम हाई पे नहीं गया। तो इसका ऑल टाइम हाई जो है वो है 18,890, मतलब 18,900 है। सो अभी भी कल हो सकता है कल हमें ओपनिंग शायद मार्केट की वही उसी लेवल के आसपास मिले। सो यहाँ पर चलिए सपोर्ट रेजिस्टेंस मार्क कर लेते हैं। तो सपोर्ट रेजिस्टेंस के लिए ये एक लेवल ऑल टाइम हाई वाला हमने मार्क कर लिया है। प्लस यहाँ पर जो सपोर्ट हमारे लिए इंपॉर्टेंट है वो है ये, क्योंकि यहाँ से ब्रेकआउट लेवल है। सो 18,780 मतलब 18,780 से 18,800 ये एक सपोर्ट लेवल रहने वाला है। सो, एक चीज याद रखिए, कभी भी मार्केट जब जब ट्रेंड करता है, अगर कोई भी दिन आपको ट्रेंडिंग मार्केट दिखता है तो आइडियली उसके नेक्स्ट डे, उसके अगले दिन या उसके मोस्टली नेक्स्ट दो दिन मार्केट एक रेंज में रहने की कोशिश करता है, क्योंकि फिर मार्केट तय करता है कि यस डेफिनेटली आगे अपसाइड है, अपसाइड लेके जाना है या डाउन साइड में लेके आना है मार्केट को। सो, बड़े ट्रेडिंग मार्केट के बाद आपको भी पता होना चाहिए क्वांटिटी ऑटोमेटिकली अगर आप एक ऑप्शन बायर हो तो डेफिनेटली क्वांटिटी कम करनी चाहिए, क्योंकि अगर मार्केट ट्रेंड नहीं किया तो डेफिनेटली आपका वो ब्रेक इवन में एटलीस्ट जो भी लॉस होगा तो वो कम लॉट कम क्वांटिटी होगी, तो डेफिनेटली लॉस भी कम होगा। चलिए टेक्निकल एंड ऑप्शंस लेवल लगा के देखते हैं कि टेक्निकल एंड ऑप्शंस लेवल क्या बता रहे हैं। So technical and options level definitely ये देखिए डीआर है, जहाँ पर हमने ये इंपॉर्टेंट लेवल भी मार्क किया है जो ऑल टाइम हाई का लेवल है। और डाउन साइड में यही यही पर 18,760 से 18,771 ये एक इंपॉर्टेंट हमारे लिए सपोर्ट है। अब मार्केट अगर फ्लैट ओपन होता है तो वेट कीजिए, एक स्ट्रॉन्ग पुल बैक आने दीजिए इस लेवल के आसपास, इस लेवल के आसपास या इस लेवल के आसपास एक स्ट्रॉन्ग पुल बैक आने दीजिए। यहाँ पर अगर एक हैमर कैंडल बना देता है, हैमर कैंडल बनाने के बाद उस कैंडल का लो आपका एसएल रहेगा।
एक चीज याद रखिए, निफ्टी हो या bank Nifty maximum thirty to forty points या max to max bank Nifty में फिफ्टी पॉइंट्स और निफ्टी में max to max forty points का एसएल देना है, उससे बड़ा एसएल नहीं लेना है अगर आप एक ऑप्शन बायर हो तो। यहाँ पर हैमर कैंडल बनती है, एसएल बन जाएगा, एसएल आपका ये डाउन इस कैंडल का लो होगा, क्योंकि ये चीज याद रखिए ये अब सारे के सारे सपोर्ट लेवल है। यहाँ अगर आप देख सकते हो यहाँ सारा का सारा सपोर्ट लेवल है। तो ये सपोर्ट लेवल्स फिर से यहाँ से ब्रेकआउट हुआ है तो मार्केट फिर से इस लेवल पे आएगा, फिर से सपोर्ट लेके जाए, एक बार तो ऊपर जाने की कोशिश करेगा, फिर से हमारा नेक्स्ट टारगेट होगा येस्टरडेज क्लोज, सेकंड टारगेट यहाँ अगर सस्टेन कर देता है, नेक्स्ट टारगेट होगा हमारा डायरेक्टली डेली रेजिस्टेंस, क्योंकि ये ऑल टाइम हाई का लेवल है। ऑल टाइम हाई यानी लाइफ टाइम हाई है अठारह हजार नौ सौ का लेवल। सो अगर मार्केट यहाँ पर ओपन होता है फ्लैट, डेफिनेटली पुल बैक के लिए वेट करना है। कभी भी पुल बैक आएगा, हमेशा अपसाइड वाले ट्रेंडिंग मार्केट में पुल बैक आएगा और मार्केट सपोर्ट पे आएगा तो बायर्स इसको फिर से ऊपर लेके जाने की कोशिश करेंगे। Same way market gap up ही ओपन होता है तो क्या करना है, क्योंकि देखिए अब गैप अप ओपन होगा ऑल टाइम हाई के पास तो वो इनडिसिसिव मोड में रहेगा, या तो बायर्स कोशिश करेंगे ऊपर लेके जाने की, सेलर्स कोशिश करेंगे नीचे लेके जाने की। तो हमें यहाँ वेट एंड वॉच करना होगा, क्योंकि कल के गैप अप में आइडियली हम गैप अप में क्या करते हैं, सेल करते हैं, क्योंकि बड़ा गैप अप होने के बाद सस्टेन नहीं होता और मार्केट नीचे गिर जाता है। तो यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, अगर गैप अप ओपन होता है तो 15 मिनट्स टाइम फ्रेम में आपको जाना है, 15 मिनट्स टाइम फ्रेम पे जाना है। 15 मिनट्स टाइम फ्रेम पे आपको एक बेरिश कैंडल देखनी है। बेरिश यानी कौन सी, शूटिंग स्टार देखिए आप, बेरिश मारूबोजू देखिए, कोई भी बेरिश पैटर्न देखिए, चार्ट पैटर्न डबल टॉप बन रहा है, ट्रिपल टॉप बन रहा है, फिर वहां पर उस कैंडल का हाई आप एसएल लगाइए। यस, थोड़ा सा एसएल बड़ा होगा क्योंकि 15 मिनट्स टाइम फ्रेम पे आप जब ट्रेड करते हो एसएल थोड़े से 50-70 पॉइंट्स के होते हैं, बट सेफ होते हैं वो। सेफ यानी कि 90 to 95% of the times ये प्रोबेबिलिटी होती है कि आपके डायरेक्शन में ट्रेड जाएगा। यहाँ से अगर आप सेल करने की कोशिश करो, first target SS close, second target आपका एमआर और डीएस का होगा। फ्लैट ओपन होता है तो आइडियली वही, अगर गैप डाउन ही ओपन होता है, अब गैप डाउन यहाँ ओपन होता है तो एक बाइंग अपॉर्चुनिटी अच्छी मिल सकती है, क्योंकि गैप डाउन के बाद जिन जिन लोगों ने फ्राइडे को यहाँ नहीं बाई किया ब्रेकआउट वगैरह लेवल पे, वो कोशिश करेंगे यहाँ पर एक बार फिर से बाई करने की। लेकिन अगर गैप डाउन इस लेवल के नीचे हो रहा है, ये जो लेवल है 18,760 से लेके 18,770, ये 20 पॉइंट्स के नीचे गैप डाउन होता है तो इसका मतलब ये सारे के सारे लोग ट्रैप होने वाले हैं मंडे को। अगर ये सारे लोग ट्रैप हो जाते हैं तो एक बहुत बड़ी सेलिंग आ सकती है मंडे को, और जो हमें फिर से नीचे के लेवल्स पे लेके जाएगी वीकली सपोर्ट और उसके नीचे के डेली एटीआर। चलिए BANKNIFTY देखते हैं। BANKNIFTY डेली टाइम फ्रेम पे आज अभी भी रेंज बाउंड है। हम इतने दिन से जो डिस्कशन कर रहे हैं, ये रेंज जब तक नहीं निकालेगा तब तक कुछ होने नहीं वाला है, क्योंकि ये रेंज बहुत बड़ी है और इस रेंज को BANKNIFTY को निकलना पड़ेगा तब जाके ट्रेंडिंग होगा। यस डेफिनेटली ये रेंज ट्रेडिंग डेफिनेटली कर रहा है, मतलब ये बार बार अपसाइड में जाता है तो सेल ऑफ आ जाता है, फिर नीचे आने की कोशिश कर रही है। देखिए यहाँ पर भी डबल टॉप पैटर्न बनाया है, बेरिश एंगल्फिंग बनाया, साइडवेज जाके गिरा है, लेकिन गिरने के बाद फॉलो थ्रू अगर नहीं मिल रहा है तो यस डेफिनेटली वो एक चिंता की चिंता का विषय है, क्योंकि अगर फॉलो थ्रू नहीं मिल रहा और ऐसी बुलिश कैंडल्स बनने लग जाए तो प्रॉब्लम होगा, क्योंकि इस कैंडल का जिस दिन हाई निकल जाएगा तो ये सारे के सारे सेलर्स ये जितने यहाँ बैठे हैं उनका एसएल यहीं पर होगा, इस जोन के आसपास होगा और ये सारे के सारे अपनी पोजीशंस कवर करेंगे और फिर मार्केट ऊपर चला जाएगा, फिर BANKNIFTY ऊपर चला जाएगा। सो अब के लिए हमारे पास रेजिस्टेंस ये लेवल है। यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हो 44,086, 44,086 या 44,090 ये लेवल ब्रेक कर देता है कल INTRADAY में, आप एक इमीडिएट बाय पोजीशन ले सकते हो। टारगेट आपका फर्स्ट वन होगा 44,155, सेकंड टारगेट होगा 44,233। तो ये लेवल्स आप याद रखिए, सेकंड लेवल 44,000। सो ये INTRADAY में आपको अपसाइड में टारगेट्स मिल सकते हैं अगर 44,090, क्योंकि सुबह सुबह डेफिनेटली लाइव मार्केट में एनालिसिस देना थोड़ा सा पॉसिबल नहीं होता, क्योंकि इमीडिएट बहुत वॉलेटिलिटी होती है सुबह, तो मार्केट सेटल होने दीजिए। अगर 5 मिनट्स कैंडल आपको इस लेवल के ऊपर मिलती है 44,090, एक छोटी कैंडल होनी चाहिए 50 टू 80 पॉइंट्स की, उस कैंडल का लो एसएल लगाइए, आपका फर्स्ट टारगेट 155, सेकंड टारगेट 233। चलिए आप 15 मिनट्स टाइम फ्रेम पे जाके देखते हैं कि कहाँ सपोर्ट और रेजिस्टेंसेस है। सो सपोर्ट यहाँ पर जैसे कि हमने क्लियरली बताया 44,090 के ऊपर, क्यों दिख समझ में आया आपको? यहाँ पर देखिए कितने सारे रेजिस्टेंसेस है, तो ये सारे सेलर्स डरेंगे ऑलरेडी, ये फ्राइडे को डर के ही घर गए होंगे और ये इनको अभी नींद भी नहीं आ रही होगी, क्योंकि इतनी तेजी में मार्केट BANKNIFTY ने रिकवर किया है फ्राइडे को। तो अगर फिर से यहाँ पर मार्केट ओपन होता है या एक बुलिश कैंडल बनती है तो डेफिनेटली उनकी नींद उड़ने वाली और उनको अपनी पोजीशन कवर करनी पड़ेगी। टेक्निकल एंड ऑप्शंस लेवल लगा के देखते हैं तो यहाँ पर अगर आप देख सकते हो नीचे में सपोर्ट ये लेवल होगा हमारे लिए, क्योंकि ये ब्रेकआउट लेवल है। <clears throat> सो ये वाला लेवल, ये वाला लेवल एक हमारे लिए ब्रेकआउट लेवल है, तो डाउन साइड में भी काफी सपोर्ट है और यहाँ पर अप साइड में ये वाला लेवल है, राइट। सो यहाँ पर डीआर और डब्ल्यूआर है, तो डेफिनेटली इसके लिए हमने जो लेवल्स बताए वो इसी को देख के बताए हैं, टू टू फिफ्टी और वन फिफ्टी। तो यहाँ पर मार्केट अगर इसी जोन में ओपन होता है, यहाँ पर एक बाइंग के लिए हम पोजीशन देखेंगे इस लेवल के आसपास, इस लेवल पे हैमर कैंडल बनती है, फिर से हमारा फर्स्ट टारगेट होगा रफली आज फ्राइडे का हाई, यहाँ सस्टेन हो जाता है फिर से, फिर नेक्स्ट टारगेट डेली रेजिस्टेंस और यहाँ पर भी सस्टेन होता है तो नेक्स्ट टारगेट हमारा 250 का लेवल होगा, 44,250। अगर गैप डाउन इस लेवल के इस कैंडल के नीचे खुलता है, क्योंकि ये कैंडल एक चीज याद रखिए ये ब्रेकआउट कैंडल है, मतलब यहाँ बायर्स बैठे हैं, अगर गैप डाउन ओपन इसी लेवल के पास होता है और यहाँ साइडवेज चला जाता है और नीचे निकलता है रेंज बना के, तो डेफिनेटली सेल करेंगे, एक बहुत बड़ा सेल ऑफ आएगा जो हमें लगभग 15 तारीख के लो के पास लेके जाएगा। और एक्सट्रीम गैप अप ओपन होता है तो क्या करना है, तो डीआर के पास अगर गैप अप ओपन हो रहा है तो डीआर के पास वेट करेंगे, 15-20 मिनट्स कंसोलिडेशन के लिए वेट करेंगे, ये कंसोलिडेशन पूरा हो जाएगा फिर निकलेगा तो yes definitely first target weekly resistance, second target हमें डेली एटीआर मिलेगा। सो कल का day decision, decision making day होगा, नेक्स्ट वीक में मार्केट को क्या करना है। यहाँ पर फिन निफ्टी का चार्ट भी हमने लगा लिया है, फिन निफ्टी सेम चार्ट है, BANKNIFTY जैसे एक रेंज में अटका हुआ है, यहाँ पर आप देख सकते हो ये एक अच्छी खासी रेंज बनाई है।
इसका मतलब ये रेंज बना रहा है, मतलब ये एक इशारा दे रहा है हम सभी को, या तो ये अप साइड में बहुत ज्यादा तेजी में चलने वाले हैं या तो ये डाउन साइड में बहुत ज्यादा तेजी में जाने वाले हैं, क्योंकि जिस दिन ये रेंज banknifty निफ्टी में ब्रेक होगी या तो डाउन साइड में या तो अप साइड में, एक मिनिमम banknifty में तो आपको 500 टू 800 पॉइंट्स की रैली देखने मिलेगी। 15 मिनट टाइम फ्रेम पे चलते हैं और सपोर्ट रेजिस्टेंस मार्क कर लेते हैं। तो ये एक देखिए ये रेड कैंडल है और यहीं पर जाके 19,500, क्योंकि एक साइकोलॉजिकल लेवल भी है, अगर आपको पता है फिन निफ्टी और फिन निफ्टी की एक्सपायरी भी ट्यूसडे को है, तो ये एक बहुत अच्छी चीज है। फिन निफ्टी की एक्सपायरी अगर ट्यूसडे को है तो अगर फिन निफ्टी इसी रेंज में रहता है तो ये बहुत अच्छी चीज होगी, ट्यूसडे को एक अच्छा खासा ब्रेकआउट हमें देखने मिल सकता है। अब कल के लिए हमें क्या करना है, तो ये कल के लिए हमें ये एक लेवल जो है ये एक सपोर्ट के जैसे एक्ट करेगा। <clears throat> सो ये लेवल जो है सपोर्ट के जैसा और ये लेवल रेजिस्टेंस के जैसा। तो अब मार्केट को हमें कल कैसे प्ले करना है, तो हो सकता है मार्केट में फिन निफ्टी में कल खास करके ट्रेडिंग रेंज डे हो सकता है। ट्रेडिंग रेंज डे क्या होता है, तो ये ट्रेडिंग रेंज डे हो सकता है। ट्रेडिंग रेंज यानी एक रेंज बनाता है मार्केट, एक कोई भी ब्रेकआउट के पहले, ब्रेकआउट के एक दो दिन पहले एक रेंज बनाएगा मार्केट। एक लेवल होगा उन्नीस पाँच सौ का, शायद उन्नीस तीन सौ पचास, और मार्केट जब जब इस लेवल के पास आएगा बाइंग होगा, यहाँ पर बायर्स ऊपर लेके जाएंगे, फिर मार्केट इस लेवल के पास आएगा, फिर से सेलर्स एक्टिव होके फिर से मार्केट को नीचे लेके आएंगे। तो अगर मार्केट कल इसी जोन में ओपन होता है, देखेंगे ये रेंज निकल रही है कि नहीं, ओपन होता है यहाँ पर ये बार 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 रेजिस्टेंस ले रहा है, फिर एक ब्रेकआउट मिल सकता है। जब तक इसके ऊपर अब यहाँ पर 15 मिनट्स की कैंडल सस्टेन नहीं हो, स्ट्रॉन्ग बुलिश कैंडल, तब तक यहाँ पर बाइंग के लिए मत देखिए। और सिंपली है इसके नीचे जब तक बेरिश कैंडल अब डाउन साइड में नहीं दिया आपको क्लोजिंग, क्योंकि यहाँ पर दो इंपॉर्टेंट लेवल है जो कि है वीकली सपोर्ट और डेली सपोर्ट। ये वीडियो सिर्फ आपके इन्फॉर्मेशनल पर्पस के लिए, कृपया करके अपनी रिस्क को मैनेज करके ट्रेड कीजिए। TradeClue यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करना मत भूलिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।